कहीले प्रभु प्रमात्मा का लिल आवर भक्ता भक्ता को घर आंगन मा आएर गर्न हुन्छा था जैना कहीले कुन रूप मा भगवान आउन हुन्छा कईले मागने को रूप माउन उन्चे कि जोगी को रूप माउन उन्चे कि अनाथ को रूप माउन उन्चे कि तसर्त कसे लाइ पुने आफनो ब्यभार ले अरू कसे लाइ दुख नहोज अरू कसे लाइ गारो पीलो नहोज आफनो ब्यभार ले यही प्रयास गरों आमें कथा प्रशंगा माँ छों स्त्रिस्टिको क्रमलाई अगाडी स्त्रि सुगदेवजी महराजले स्रवनगराउं दे हुन हुन्च स्वयं भुभा मनुका तिनोटी पुत्री हरू आकोती देवहुती प्रशुती दिवहाई पुत्र हरू है प्रियवरतर उत्तानपाद आज स्री परिक्षित जी महराजले सोद्नों चे गुरुदेव स्वयं भुभा मनुकी पुत्री हरू को बिवहा कहां कां भयो कसरी भयो सारा ब्रितांत विस्तार पुर्वक मलाई सुनावन हो स्वांचन ब्रह्मा पुत्र जो चाया बाट जो प्रगण भयो कहां थिये जो कर्दम जी महराज ब्रह्मा जीले आफनो पुत्र कर्दम लाई स्रिष्टि विस्तार गरने करना का लागे अन्रोध गरे आज दक कर्दम जीले भन्नोंच अ हे पिताजे अहिले मैं ले विवाहा गरे र सृष्टियो लाय विस्तार गर न को लागि ममा त्यो दक्षत प्रापत भएको छैना मला ये पईला तपच्या गर्ना दिन होई अजे धेरे सक्ति आरजन गर्ना दिन होई स्रद्दालुस भक्तजन विवाहा गर्णा का लागी पनित्यों योग्यता प्राप्त हुनु पर्छा क्या भागवत ले यो सिकाऊंसा हमिले हर एक साना साना कुरा हरु सिकाऊंसा हमिले ध्यान दिनु पर्छा साना इमा आठमा नौमा दसमा बारोमा पर्दा पर्दे आफ आफ चित्त भुजोई लेर भागे हिट ट्यापटिपे हिंड़ो एक तिरे गहरे बसो तेस्त हुई न बस पहिलना अध्यान गरने आफ ले दक्षता प्राप्त गरने हाँ अब मेरो घर बार अम्रो संग चल्छा एक तिको दक्षता भए पसी मेरो जिवन सजीले हिसंग चल्छा भन्ने कुराज अब आफ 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 हैमा बिश्वस्त हुँँचा अनि बल्ला भिवाह कर्म गरनू पर्छा कर्दमजी महाराज जानुभो अब त्यो सक्ति प्राप्त गरना कलागी तपश्या गरना प्राम्र सुन्दर स्रीमति सुन्दर स्रीमति पनि प्राप्त हों रम्मलाई त्यो दक्षता त्यो सक्ति पनि प्राप्त हो जब भगवान को तपश्या गरनू हो जब बरसों तपस्यागार नुहुत प्रभ्रम्म प्रमात्म नारेड प्रशन नुहुत तपस्या देखी दर्शन दिनुहुँचा आयरभन्नुँचा करदम बरदान मागुँ अब कसरी वन्ने मलाई राम्री श्रीमती चाईयो तेई भैरत पस्यागारेगो हुँँ वन्नेर वन्ना बड़ा अफ्ठार लागेश करदम जिलाई माउन रहनुभु तर भगवान ता अंतर्यामी होनुँँचा मन को कुरा भुजन भो अवस्चे बनी करदम तिमरो मन को एक्ष्या पूर्णा होने छ आज को तिन दिन पर शयमभव मनो आफने पुत्री लाइली रेमार्ग होदे आउने छन तिम लाए लाएक पुत्री छांतेने, तिम्रो जिवनमा तिम लाए साथ दिन शकने, योग्यता उनको छो, बड़ा सुसील छन, बस उनाई संग तिमले भिवाहां गरनौ। अबस्य कर्दम जी महराज ले भन्नोंचा भगवन, अबस्य पनी, मैं ले बिभाहाता गर्शो, तर दो योटा सर्ता चान। सर्ता की हुनता बन्दा, एक नम्मर माता हजूर नहीं पुत्र बने राउनों पर्शा मेरो घरमा। अरको नम्मर मा मलाई पत्नी चाहिन देना। अबस्य पुझने कुराशा भिवाहा गर्शो तर पत्नी चाहिन देना वन्नोंचा। कस्तो भिवाहाला थियो। जो टीवी हरेर बस्न वाएको छा स्रदालो भक्त जनहरो ध्यान संग सुननों। यूटा प्रशा भाएको पने घरमा पत्नी चाहिन छो acceso थिर मसुए। कर्दम पत्नी चाहें देना अनिके कसरी विवाह गर्च होता हो भगवन मलाई पत्नी चाहें देना मलाई धार्मा पत्नी चाहें छा पत्नी बने को की हो रा धार्मा पत्नी बने को की होता पति लाई पतन को तरफ लिर जाने लाई पत्नी बनें छा जो पतन भय को पति लाई, जो कुसंगत मा, कुमार्गा मा, कुलत्न मा फाच्छे को पति लाई पने, समझाये बुजाये गारे र धर्म को मार्गा मा फरकाये र लियर आउना सकने पत्नी लाई, धर्म पत्नी भनेंचा मानुस जस्ते, स्रिमान को दिन भरे चोक मा गाये र पत्ता फिटे र वसने बानी छा, तेस्ते तेस्ते कुसंगत मा गाये र ठाड़ घाटी लाई र आउने बानी छा अन्यक प्रकार का संगत मा फासे कोचा कुसंगत मा भने पने राम्र संग मीठो बुले र स्वामी जिवो, हिन्योष ना आजको दिन भायपनी कथा मा जाओं, कती सुंदर सत्षंग हुंचान, संदे इत जानो भायपनी हजर ते पत्ति फिटनात, तास खेलनात, आजको दिन जाओं ना इननुज, कथा सुने राओं, कती राम्र प्रभजन हुंचा, कती राम्र भजन हरु हुंचान, समझाई भुजाई गरे र, तो कुलत मा फासे को पति लाई, धर्मा को मार्ग मा आउन्यको लागी प्रेरित गरने, तेस तलाई भनेंचा धर्मा पत्नी, अबधंधगा पत्नी लिके गर्चन, अली-अली जो पत्नी द्धोरे थोरे येताहुता धर्मा गर्ने बानी थियों, भ्यान उठेरे एक-दुली माला जपने बानी थियों, भने पने, ब्याने उठेरे, यसता माला जपरे कह वोने उला सहाई नगें, फलाना अरु नजपि उता जाओ वस धर्मको मार्ग बाट विचली द गराओने तिस्तलाय वनिंच पतनी ते भर हे भगवन मलाय पतनी चाहे देना धर्म पतनी चाहें छो श्रदालु फक्त जन आमादे दिवाईने हरू हजुर हरुपनी धर्म पत्नी भाईर वस्ने प्रियास गरनु से पत्नी मात्रे भाईर चल देना इसता प्रकार ले भगवान ले करदम जिलाई अनेक प्रकार का ज्यान हरु देर जानु हो तिन दिन वित्यो स्वयम भूब मनु आपने छोरी लाई लेर आज आउनु हो विदी संगत ढंगले कथा लाम हो सा आमे अल्य अगाड़ी पने बढ़नु सा दाता हरू अथिती हरू का आगवन भाई सा कि कुछ सम्मान पने गरनु सा बिदी संगत ढंगले आज स्वयम्भुवा मनुकी छोरी माईली छोरी देवहुती रा कर्दम जी को बिवाहाव हयो बड़ा सुन्दर आज देवहुती ले कर्दम को सेवा गर्चेन त्यों सेवा बाट बड़ा प्रशन्न उनुबो कर्दम जी महाराज तुस्टोहमद्यतवमान अभिमान दाया सुस्रोसया परमया परयाच वक्त्या त्यों सेवा बाट त्यों सुस्रोसया बाट बड़ा प्रशन्न उनुबो आज कामक नाम गढ़ेको बीमान को प्रगड़ गर नुख ते बीमान मा बस दुवे जन न करदम अने देह बहुती त्युपर्मण का लागी जानुभOoh जानदा जानदा जानदें ती बीमान कस्तो थिघ हो लिए थी वान वंदा खेडें आफ ले मन ले जहां ट्या vyुए पुगं जहां श्मरने थे। अब आईले मलाई पस्पती धर्सन गरन जान पाये हुंते इसनौा हे भूग भूग्य। आज मलाई ब्रिंदावन धर्शन गरन जान पाये राई उन वह बूग्य। बस त्यो भित्र सारा बसने, खाने, शुतने, सबे सारा सारा जो विवस्था चाएंचा, अनेक प्रकार को विवस्था ते भित्र भएकुतो दिभ्य बिमान प्रगडगरनु हो, तेही बिमान मा बसेर भर्मण का लागी दुबै जाना जानु हो, जान्द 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 जा कपिल देव भगवान को जन्मभौ हर splitting बहुतीं कि तरह amazon 6 कुजन महुने वित्तिके कर्दम जिली भन्नु हो मत पहिलेने सन्यास ग्रहणगर्शु हने कुथी हैं ही भगवन आज हामरो घरमा हजुर को आगवनले मधन्य धन्य भएकुचु मलाई अव सन्यास ग्रहणगर्ण एक्षा छा मलाई अव सन्यास ग्रहणगर्ण एक्षा छा तर देवहुतिको बड़ा चिन्ता छा कसरी छोड़ी रेजाने कपिल्दे भगवानले वन्नुँँच पिताजी हजुरली अव माता को सिन्ता गवर्णु परदेन मातालाई मैले सांके योग को ज्यान देर सारा कर्म का बंधन हरू मैले तोड़ी दिने शू मोक्षय प्राप्तिका लागी मैले बड़ा दिव्य सांके योग को यो दर्शन शुनावने शू अजोर अत्यानता निश्यंता भईर भगवान को ज्यान गरना जा इक्षा सभने जानु भई हुँचा कर्दम जी महाराज सन्यास ग्रहन गरे भगवान को ज्यान मा लागनु हो अब कपिल देव जी महाराज ले बड़ा सुन्दर सांके योग को दर्शन का कुरा हरु ज्यान हरु आज़ अपनी माता देव हुतिलाई दिन हुँचा बुले भक्तवत सल्भगवाने को जै जै अब नाना प्रकार का प्रस्न हरु यहाँ देव हुतिले कपिल देव सांके शोद्न हुचा निर्विना नितरां भोमन नसदिन्रिय तर्शना देन संभाव्य मानेन प्रपनांधं तमा प्रभो यह प्रभो यह भगवन यो संसार मा मैले जती सुख सुभीदा भोगें अन्य इस्त्री हरुले त्यो कल्पना पने करना सक्देन नारे करदम जस्तो योगी परमपुरुष पती पाउनो कामक बिमान जस्तो तो सुख सहल सुभीदा प्राप्त गरनो साक्षाद भगवान लाईने पुत्र को रूप मा प्राप्त गरनो एती सुखसायल जिवन मा आउदा पने यो मन संतुष्ट कहीं ले भए ना कहीं नेके कुरा को कमी को महसूस भई रहे को सा बस आत्म संतुष्टी कहीं ले भए ना हो मलाई पूर्ण आनंद भए भए ना कहीं ले इपने मन मा भए ना किना ता कभिल्देव जी महाराज ले भन्नों चा माता जी यो संसार ने दुख रुपी सागर हो दुखालयम शाश्वतम भणिये कुछ यो संसार ने दुखा को सागर हो यहां आयर सुखा पावनों भन्नों हमरू मोर्खता हो बस हो एक कहीं चेन सुखा को अनुभुती होंच तार बस एक कहीं छेण पची फेरे त्यो चीजले संतुष्टी होदाई ना अजे सुखा हो बने मनमा धारणा होंच यहां कहीं ले बने सुखा होंधे होंदे ही ना सुखा कहीं ले उन्च ता बन्दा खेरे ले प्होदा बने खुलेंच तिस्ते ही जही हे माताजी यो मनरुपी चाविलाई संसार तीर मोडने होई न भगवान तीर मोडेर अनि त्यो पूर्ण ब्रह्म प्रमात्म संग हामें जोडीना साक्यों भने अनि बल्ला पूर्ण सांती प्राप्त हुंचा नत्र संसार को सुखा बने को ते केई छेण का लागी होँचा जस्ते ही हामीले येदी स्वोदें बने कसे लाए अरे बुबा हजोर लाए सुखा चाई एको छा हजोर ले बनने होँचा हाँ चाई एको छा कथी दोई घंटा का लागी सुखा चाई एको छा होई ना कती एक दिन भरी को लागी, होई ना, कती दिन को लागी, पांस दिन को लागी शुखा चाहिए आचा, होई ना, एक मैना का लागी, होई ना, एक बर्षा को लागी शुखा चाहिए, होई ना, दस बर्षा का लागी, होई ना, पचास बर्षा को लागी, होई ना, बस जीवन इभान जिवन भारीको लागे शुख चाये कोछ अखंड शुख चाये कोछ तह तह तौ अखंड शुख यो खंडीत संसार बट प्राप्त पुनदे न अखंड सुखा का लागे वृरुना प्रमात्मा के संगामरोशं दो परस अनिवल्ला मिलाए अखंड सुखा को प्राप्ती हुन्स पूरुनमधह पूरुनमिदं। पूरुना पूरुनमुदَच्यते। पूरुनष्य पूरुनमादाय। पूरुनमेवावशिष्यते। जब हमी त्यो पूर्ण ब्रह्म्ह प्रमात्म संग जोडीन सक्षों, त्यो पूर्ण ब्रह्म्ह प्रमात्म को चरणार विंद को हमी दासवन्द स्वों, त्यो भगवान को पासमा हमी जब त्यो संग संबंद राखद स्वों, तब हमले पूर्ण सुखा, पूर्ण अनंद को अनिहुती हुन्च हुई नवनियो संसार मा छाडिक सुखमात्री प्राप्त हुन्च हे माताजी। बड़ा दिव्य ज्यान दिनु भैकुसे हां। दिवहुती माताले सो नभो हे भगवन। अव यो मन लाएं, यो मन रुपी चावी लाएं कसरी मोडनेता भगवानतर प्राप्त। जान देना बस यो मनत विशयर भासनाम घर विभार मा इतिर दारो संगत टासीर बसे कुसा अव इसलाएं कसरी भगवानतर मोडनेता। पंदा भन्नु होन्छ तिस्के लाग philosophies अहजई शंग मौनी दईना。 संत को संगत गरनु, जब जब संत को संगत होन्च। संत गुरुहरिले, मन रुपी घुडलायश़्तरे लगां λगायी दीना होन्च। ज्यान रुपी डंडाले मारनु होन्च। अने त्यो नत विशयमा जाना खोच्छ, नत बासनमा जाना स्खोच्छ, नत संसार को सुखसैल मा नई जाना कोच्छ, बस सीर भगवान को चरणमा उसको मन गयर लाख्ष माताजी जसलाई जीवन मा संतको संगत प्राप्त हुन्छा बस त्यों पूर्ण अनन्द उसलाई मिल्दशा कुने घड़ी, कुने समय, कुने एक शाण मा दुखा को अनुभुती हो देना जिसको जीवन में जिसको जीवन में मिला सतसंग है हे माताजी जसलाई जीवन मा सतसंग को प्राप्ति हुन्छा जसको जीवन सादु संत हुरु संग जोडीन्छा भगवान संग जोडीन्छा जसलाई परमानन्द को अगाड़ी यो समान्ने आनन्द को कुने काम छैना बड़ा सुंदर यहां सांखे शास्तर को ज्ञान दी रहनु है कुछा कप्लदेव भगवान का भगवान ले अफने माता देवा हुती लाई अनिक प्रकार का प्रस्ण और सुद्धै जानु हो यह प्रभु अब यो जीब गर्भ मा कसरी आउसा भगवान के आउसा हमें भण्शों जीब लाई अब कसरी भगवान हे प्रभु यो जीब कसरी जन मा ले आउसा और फेरी कसरे विलेन हुँचा कसरे भगवान मा गायर मेल चा अब यहां गर्भ वास को बरणन गर्णु है कुछा कप्लदे भगवान ले प्रभु हे माता जे सबय भंदा पहिला चंद्रर सुरिय को जुन तेज हुँचा चंद्रर सुरिय को तेज बाट अन्यमा आयर ते भगवान को ते अमसब अन्यमा आयर मेल चा सबय भंदा पहिला अन्य बाट पिता को सरीर मा आउसा जब ते अन्यमा पिता ले ग्रहण गर्शन जीप को जानुमा का सरी होंचा वन्ने कुरा यहां प्रष्ट पारदे होंचा त्या आन्सांका सुन्न होला पिता को सरीर मा आऊँछा पिता जीवाटा माता को गर्भ मा जान्छा कललम त्वेकरा त्रेन पंचरा त्रेन बुदबुधा दसाहे न तुकर कंदो पिश्यंडं बात तहपरं सबई बंदा पैलो दिम कललम त्वेकरा त्रेन पैलो रात्रेमा युड़ा समान्य तरल पदार्थ जो हुन्छा और बिस्तार बिस्तारे पंचरा त्रेन बुदबुधा माता को गर्भ मा जबस दिन को बंचा त्यो बयर को दाना समानु बंचारे अने विस्तारे विस्तारे यहीद ठूल हुदे जानच, अन्डाकार को बनाँ शच बिस्तारे विकास हुदे जानच तीन मैनामा सारा अंग, प्रत्यांगций अरु सवय बने रा तयारी हुँँँच पुत्र हुँचा के पुत्री हुँचा तीन मैना देखी था हुँचा अरे अने विस्तारे विस्तारे ते मात्री गर्भमा ते विकास हुदे जान्चा विकास हुदे जान्चा बड़दे बड़दे जान्चा जब सात मैना को फुख्षा उसलाई सबय कुरा था हुँँश मयो बंदा पईला जन्वमा किये थिये कस्तो कर्मा गरेर अईलियो गर्भमा आउनो पर्यो अनि भगवान संग बारम बार उसले प्राड़ थाना गरेक हुँँश युटा तो जीव लाई गर्भमा जती दुख हुँँचा मानोस साय साय बिक्सिले एकई चुटे डंका मारदा कती पीडा हुँँचा ते स्ते पीडा हुँँचा जीव लाई तो बालक लाई गर्भ भित्र हजार उसले खिटाण होरे टोकी रहे का सन अज़ेई भायन बने र तेई बेला माति आमा हरुले खोब पीरो खाने अमिलो खाने धरे तातो खाने धरे चीशो खाने गर्दा पड़ा पिडा हुँचा रे छटपटिंचा वित्र वित्र भगवान संग प्रार्थनां गर्छा, हे प्रभु, यो नरक रुपी गर्भमा मलाई नरक नो होच तिरे दिन, मलाई बाईर निकालनो होच, मेरो बाचा छा, मेरो कसम छा, मा अब हजुर को भजन गर्चो, अब मैले हजुर को त्यो चरणार बिंदा लाइ, कही ले पने भूल अब यो जन्मरा मृत्युक चक्करमा मा पड़ दिन, बाहरा आउने वित्तिके हजुर कोश्मरने गर्चो, भजन गर्चो, किर्तन गर्चो, बार भगवान संग उले प्रार्थना गर्चा, कोटी-कोटी प्रार्थना गर्चा, कसम खायर वसेकोंचे गर्भमा अनि तेती बिला, उसलाई सबई कुरा था हुँँच, पुर्व जन्मा पनी था हुँँच, यो जन्मा को विशाय मा पनी था हुँँच औरक कुरा सात मैना कु बच्चा भएपछी ती आमा बाबाले वो संसार मा बाही रख्ये भई रहे को छा आमा बाबाले के गरी रहे का आशन कस्तो बिभार गरी रहे का आशन त्यो पनी सबे था आउंचा अरभित्रा माननुस त्यो समय मा येदि ती आमाले जगडा गरने तामसी चीज होरू खाने नरामरो बिभार गरने गरे वने त्यो बच्चा पने तेस्ते चिड़ चिड़ा सभाब को जगडा लूब सभाब को रिशाहा तेस्तो जन्मिन छारे येदि सात्तिक विवार गरने सात्तिक आहार गरने भगवान को भजन गरने भगवान के चिंतन गर्यो भने त्यो बालक पने भगवान जस्ते भाईर जन्मिन सा